तो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में princess cut blouse बनाना सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें। तो सबसे पहले देखिए, हमने ये मेन फैब्रिक लिया है, इसे टू फोल्ड में करके रखा है और ये हमारा एस्तर वाला फैब्रिक है, तो इसको भी हमने टू फोल्ड में रखा है। अब इसके बाद देखिए, मेन फैब्रिक को हटा देंगे और एस्तर वाले फैब्रिक पर कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर टोटल हमने कितना सोलह इंच लिया है और पंद्रह इंची का हमारा बनकर रेडी होगा, यानी वन इंच प्लस करके लेना होता है लेंथ से। अब इसके बाद यहाँ से शोल्डर लेंगे, तो शोल्डर यहाँ पर ले रहे हैं हम साढ़े पाँच इंची। इसके बाद देखिए, यहाँ से आर्म होल्स लेंगे छः इंची। इसके बाद देखिए, यहाँ से चेस्ट का फोर पार्ट लेना है। चेस्ट हमारा छत्तीस इंच है तो उसका फोर पार्ट नौ इंची लेंगे और दो से ढाई इंची लेना है एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। वन इंच की गुलाई देंगे आर्म होल की साइड से। इस तरीके से। अब इसके बाद देखिए, यहाँ पर हम नेक की विड्थ रख रहे हैं टू पॉइंट थ्री इंची और यहाँ पर देखिए लेंथ में अपने अकॉर्डिंग ले देंगे। तो यहाँ पर मैंने कितना छः इंची ले रहे हैं हम। मार्किंग को अच्छी तरीके से डार्क कर लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे। इसके बाद देखिए, यहाँ से गोलाई आकार का शेप देंगे। अब यहाँ से देखिए, हमें साढ़े ग्यारह इंच पर मार्क करना है प्रिंसेस कट शेप के लिए। अब इसके बाद देखिए, यहाँ से हमें चार इंच पर मार्किंग करनी है। अब इसके बाद देखिए, यहाँ से हमें साढ़े तीन इंच पर मार्क करना है। इसके बाद देखिए, यहाँ से हमें दो इंच पर मार्क करना है। इसके बाद देखिए, ऊपर की साइड हमें मिला देंगे हम नीचे वाले पॉइंट को। अब इसके बाद देखिए, यहाँ से हमें डेढ़ इंच पर मार्क करना है दूसरे वाली मार्किंग से, और इस तरीके देखिए प्रिंसेस कट का शेप देंगे। अब इसके बाद देखिए इस वाले पार्ट्स को हमें आर्म होल्स की साइड इस तरीके से मिला देना है। मिलाने के बाद देखिए अब मेन फैब्रिक लेंगे और मेन फैब्रिक को नीचे रखेंगे और ऊपर से रखेंगे अस्तर वाला फैब्रिक। अब जहाँ से हमने मार्किंग की थी वहाँ से कट कर लेंगे दोनों फैब्रिक को। अब इसके बाद देखिए यहाँ से नेक को भी कट कर लेंगे। तो दोनों पार्ट्स को अच्छी तरीके से कट कर लेना है। आर्म होल साइड से भी कट कर लेंगे।
अब इसके बाद नीचे वाली साइड से भी कट कर लेना है। कटिंग हमारी हो चुकी है। अब इसके बाद देखिए स्टिचिंग करनी है। तो सबसे पहले देखिए हमें क्या करना है, जो सेंटर वाला हिस्सा है उसको रेडी करना है। तो यहाँ पर देखिए हम नेक को साथ में ही रेडी कर रहे हैं, तो दोनों पार्ट्स को इस तरीके से बराबर करके रख लेंगे। बराबर करके रखने के बाद देखिए यहाँ पर हमें आधा इंच का मार्जिन छोड़ना है और सारे हिस्से में अच्छी तरीके से सिलाई को पेस्ट कर लेना है। तो इस तरीके से सारे हिस्से में अच्छी तरीके से हमने सिलाई को पेस्ट कर लिया है। अब इसके बाद इसमें हमें छोटे छोटे से कट करना है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से कट कर लेंगे सारे हिस्से में। कट करने के बाद देखिए अस्तर वाले फैब्रिक को हमें इस तरीके से करना है अंदर की साइड, और जो अस्तर वाला फैब्रिक है उसको ऊपर रखना है और उसके ऊपर से एक सिलाई को पेस्ट करना है। इससे हमारा जो नेक है वो अच्छी तरीके से बनकर रेडी होगा। तो इस तरीके से देखिए सारे हिस्से में अच्छी तरीके से सिलाई को पेस्ट कर लेंगे। पेस्ट हमने कर लिया है। अब इसके बाद देखिए इसे अंदर की साइड इस तरीके से फोल्ड करेंगे। फोल्ड कर लिया है और जिसके देखिए आज जो साइड वाला हिस्सा है वहाँ पर भी हमने सिलाई को अच्छी तरीके से पेस्ट कर लिया है। फ्रेंड्स हम इसे फ्रंट हुक वाला बना रहे हैं इसलिए इसे सेंटर से कट करेंगे। आप चाहें तो बैक हुक वाला भी बना सकते हैं, फिर हमें बीच में से कट करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पर देखिए सेंटर से कट कर लिया है। कट करने के बाद देखिए यहाँ पर हमें जो साइड वाला पार्ट्स है उनको रेडी करने हैं। तो उनको रेडी करने के लिए देखिए दोनों पार्ट्स को इस तरीके से रख लेना है, अस्तर वाले और मैन को। तो दोनों कर को बराबर करके इस तरीके से रख लेना है। बराबर करने के बाद देखिए यहाँ पर हमें सिलाई को पेस्ट करना है। तो यहाँ पर देखिए हमने अच्छी तरीके से सिलाई को पेस्ट कर लिया है सारे हिस्से में। अब इसके बाद देखिए हमें इसे ज्वाइंट करना है। तो ज्वाइंट करने के लिए सबसे पहले देखिए क्या करना है हमें, इस तरीके से ज्वाइंट भी कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर पाइपिंग नहीं लगाना है, सिंपल भी रख सकते हैं। यहाँ पर हम पाइपिंग यूज़ कर रहे हैं इसलिए इसको अलग से पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए पाइपिंग को इस तरीके से रखना है हमें। तो इसे हमें हुक पट्टी की साइड रखना है और इसके बाद ऊपर से साइड वाला फैब्रिक रखना है। और उसके बाद देखिए दोनों को इस तरीके से स्टिच करेंगे। तो हल्की सी मार्किंग करते हुए और इस तरीके से सिलाई को पेस्ट करते जाना है और दोनों फैब्रिक को बराबर रखना है, ऊपर वाले और नीचे वाले को, और पाइपिंग को सेंटर में रखना है। तो फ्रेंड्स इसे अच्छी तरीके से पेस्ट करें सिलाई के अकॉर्डिंग।
तो देखिए इस तरीके से हमने सारे हिस्से में अच्छी तरीके से पाइपिंग को लगाकर रेडी कर लिया है। अब जो दूसरा वाला पार्ट्स है उसमें भी सेम इसी तरीके से अटैच करना है। तो देखिए इसने कितनी परफेक्ट तरीके से हमारा जो प्रिंसेस कट का सेव है वो बनकर रेडी हुआ है। अब इसको कट कर देंगे एक्स्ट्रा पाइपिंग को। कट करने के बाद देखिए सेम दूसरा भी सेम इसी तरीके से अटैच कर लेना है और बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दूसरा भी सेम हमने इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लिया है। तो दोनों को देखिए इसी तरीके से कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद हमें यहाँ पर हाई पट्टी और हुक पट्टी बनाना है। तो हाई पट्टी बनाने के लिए सबसे पहले देखिए यहाँ पर हम चार इंच चौड़ी एक पट्टी लेंगे और उसको इस तरीके से रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए आधा इंच का मार्जिन देते हुए सारे हिस्से में अच्छी तरीके से स्टिच कर लेंगे। ऊपर की साइड हमें आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है अंदर फोल्ड करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए हमने नेक को पहले रेडी कर लिया है, इसलिए यहाँ पर आधा इंच हम अंदर की साइड फोल्ड करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद देखिए यहाँ पर हम पट्टी को बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमें एक सिलाई को पेस्ट कर लेना है और उसके बाद एक सिलाई को और पेस्ट करना होता है। अब जो एक्स्ट्रा है उसको कट कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम एक सिलाई और पेस्ट करेंगे, इससे हमारा हाई बनाने में इजी होता है, यानी इसके जो सेंटर हिस्सा होता है वहाँ पर हम हाई बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमारी जो हाई पट्टी है वो बनकर रेडी हो गई है। अब इसके बाद गाइस हमें हुक पट्टी बनाना है। तो देखिए यहाँ पर हुक पट्टी बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर दो इंच चौड़ी एक पट्टी लेंगे अस्तर वाली और उसको इस तरीके से रखेंगे और ऊपर की साइड हमें आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है। अब इसके बाद देखिए सारे हिस्से में अच्छी तरीके से स्टिच कर लेंगे। स्टिच हमने कर लिया है। अब इसको सीधा करेंगे। पट्टी को सीधा करने के बाद इसके ऊपर से एक सिलाई को पेस्ट करेंगे। इस तरीके से। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें इस तरीके से अंदर की साइड इसको फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद एक बार और फोल्ड करना है, यानी दो बार फोल्ड करना होता है। और इसके बाद इसके ऊपर से एक सिलाई को पेस्ट करना है। तो देखिए इस तरीके से हमारी जो हाई पट्टी है वो भी बनकर रेडी हो चुकी है।
तो देखिए इस तरीके से हमारी जो हाई पट्टी और हुक पट्टी दोनों बनकर रेडी हो गई हैं। अब इसके बाद हमें जो नीचे वाली पट्टी है, कमर पट्टी, उसको रेडी करना है। तो उसको रेडी करने के लिए देखिए सबसे पहले हमें क्या करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए दो इंच चौड़ी एक पट्टी लेना है और उसको इस तरीके से स्टिच करेंगे। तो सेम इसी तरीके से दूसरी भी पट्टी भी अटैच करना है हमें। तो इस तरीके से पट्टी को अटैच करने के बाद देखिए आगे वाली साइड से हमें एक एक, एक से आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है फोल्ड करने के लिए। अब इसके ऊपर से एक सिलाई और पेस्ट करेंगे सीधे करके पट्टी को। और इस तरीके से देखिए हमने पट्टी को अटैच कर लिया है। अब इसके बाद देखिए एक बार और फोल्ड करना होता है। अब जो आगे वाली साइड हमने एक्स्ट्रा रखा था एक से आधा इंच, उसको अंदर की साइड फोल्ड करेंगे इस तरीके से। और उसके बाद देखिए एक बार और फोल्ड कर देना है। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमें कमर पट्टी भी बनाकर रेडी कर लेना है। अब इसके ऊपर से सिलाई को पेस्ट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमारी जो कमर पट्टी है वो भी बनकर रेडी हो गई है। अब इसके बाद जो दूसरी कमर पट्टी है उसको भी सेम इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लिया है हमने। तो इस तरीके से देखिए हमारा जो पाइपिंग वाला प्रिंसेस कट ब्लाउज़ है वो बनकर रेडी हो गया है। तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये प्रिंसेस कट शेप का ब्लाउज़ कैसा।